हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे KAR vs LAH full stats plus info, यानी कि यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कराची किंग्स के मैच की, जो आपको खेला जाता दिखेगा PSL T20 match number 6। Karachi और लाहौर का मैच रहेगा, इंपॉर्टेंट मैच रहेगा। अभी दोस्तों यहाँ पे 1,80,000 लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ चुके हैं और यदि उनमें आप नहीं आते तो आप बहुत पीछे हो। पहले वीडियो की डिस्क्रिप्शन से आ जाओ, क्योंकि टेलीग्राम में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आती रहती हैं। साथ ही में टॉप के कमेंट में भी मैंने लिंक रखा हुआ है, तो अगर आप कंफर्टेबल हो टॉप कमेंट के लिंक से आ जाओ, या फिर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से हमारे टेलीग्राम चैनल में आ जाओ। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो किस बात का वेट है, यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर लो। यूट्यूब पे सब्सक्राइब करोगे तभी तो आपको मैं दोस्तों बता रहा हूँ, यूट्यूब पे सब्सक्राइब करोगे तभी तो नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाओगे और मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगी। वेस्ट इंडीज़ वर्सेस इंग्लैंड आज हमारा नेक्स्ट मैच रहेगा, वो भी हम कवर करने वाले हैं, फाइनल सीरीज का मैच है जो, ठीक है। अभी हम यहाँ पे बात करें कराची के मैदान की, यहाँ आपको रन देखने को मिल रहे हैं। पर्टिकुलरली नाइट गेम्स में आपको यहाँ पे ड्यू देखने को मिलती है, which makes it difficult to bowl. हालांकि जो फर्स्ट मैच था उसमें आपने देखा था कि कराची ने उतनी अच्छी बल्लेबाजी नहीं करी, इवन कल के मैच में कराची ने अच्छी खासी बल्लेबाजी नहीं करी थी। तो ये चीज़ देख के चलना कि डजेंट मीन नेसेसरली कि हर कोई हिटिंग कर रहा है, कुछ टीम्स अभी भी स्ट्रगल कर रही हैं पिछले साल से। लेकिन अगर आप रिकॉर्ड देखोगे, पहले स्टार्ट थोड़ी स्लो रन से हुई थी, लेकिन उसके बाद देखोगे पिच इंप्रूव होती गई थी, रन्स पे रन्स बनने लगे थे, चेजिंग टीम लगातार विन कर रही थी। अमूमन तौर पे यहाँ पे आप देखोगे अच्छी खासी आपको एडवांटेज मिल जाती है बल्लेबाजों को। इस बार स्पिन को भी थोड़ी मिल रही है। पिछले साल एक सौ सत्तावन में से 116 फास्ट को 28 स्पिन को विकेट थी, लेकिन इस साल की कहानी में थोड़ा बदलाव है, 39 में से 23 फास्ट को विकेट हैं। दो मैच लो स्कोरिंग गए हैं, दो बेहद हाई स्कोरिंग गए हैं। बाकी एक मैच आपको अभी मैच नंबर 5 जो देखने को मिल जाएगा, अभी इनफैक्ट लाइव चल रहा है, उसको भी आप देख लेना। चेजिंग टीम को यहाँ कड़ी कड़ी से कड़ी आप कह सकते हो एडवांटेज है, यानी बहुत बड़ी एडवांटेज है। तो आप समझो कि चेस करना चाहेगी टीम जो भी टॉस जीतेगी। कराची किंग्स की बात करें अगर, तो यहाँ पे दोनों टॉस वो हारे, दोनों में मतलब टॉस क्या हारना, मैच ही हारे इनफैक्ट। चारों टॉसेस में अभी तक दोस्तों यही हुआ है, टीम ने चेस करने का फैसला किया, कराची टॉस के साथ मैच भी हारी। ये कराची के प्लेयर्स के रोल्स हैं, हर एक प्लेयर का रोल मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, कौन करता क्या है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप बात करें तो इयन कॉकबेन की न्यूज़ आ रही है निकल के, बहुत अच्छे इंग्लैंड के प्लेयर हैं, ग्लॉकेस्टरशायर में खेलते हैं रेगुलरली काउंटी में। इस साल आपने उनको एडिलेड से देखा था बहुत अच्छा खेलते हुए बीबीएल में, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों कराची किंग्स के लिए वो आ चुके हैं स्क्वाड में, लेकिन ट्वेंटी नाइन्थ को आए थे, 3 दिन का क्वारंटीन है, यानी कि फर्स्ट या सेकंड फरवरी को अवेलेबल होंगे, अभी अवेलेबल नहीं है कराची किंग्स के इयन कॉकबैन। ओपनिंग पे दोस्तों शार्जिल खान और बाबर आजम आ रहे हैं, जो बहुत अच्छा ओपनिंग प्लेयर है, काफ़ी अच्छा left hand right hand combination है। उसके बाद जो क्लार्क है, लेकिन उसके बाद थोड़ी इनकी टीम की बल्लेबाजी फीकी लगती है। ग्रेगरी और मोहम्मद नबी जब तक स्टेप अप नहीं करेंगे इनकी टीम की बल्लेबाजी वीक ही लगेगी। इमाद वसीम मेरे हिसाब से ऐसे प्लेयर हैं जिनको ऊपर प्रमोट करना चाहिए, लेकिन अब कराची किंग्स करेंगी कि नहीं ये नहीं पता। वैसे इमाद वसीम जब कैप्टन रहते थे वो खुद को ऊपर प्रमोट कर लेते थे, लेकिन कल तो इनको काफ़ी नीचे भेजा गया। हालांकि यही बाबर के बाद सेकंड हाईएस्ट स्कोरर बने थे। तो ये इनकी टीम है। बॉलिंग इनकी टोटली स्ट्रगल कर रही है, कुछ खास विकेटें मिली नहीं है। मोहम्मद नबी को पहले मैच में 2 विकेट मिली, इलियास को लास्ट मैच में ओवर करवाएगा लेकिन विकेट नहीं मिली और इमरान को पिछले मैच में विकेट मिली। सो ये इनकी बॉलिंग रही है। बॉलिंग में खास परफॉर्मेंस नहीं आया। अगर पहली इनकी बॉलिंग आ जाती है, ये टॉस जीत जाते हैं तो आपकी ग्रैंड लीग की बहुत अच्छी पिक्स बन जाएंगी। इनकी बॉलिंग के पिक्स ले लेना आप, ठीक है। इनके बॉलर्स कुछ कुछ अपनी टीम में रखना, जैसे इमाद वसीम और मोहम्मद नबी ये कॉमन हो जाएंगे। थोड़े से डिफरेंशियल चाहिए होंगे तो मोहम्मद इलियास और उमायद आसिफ, मोहम्मद इमरान। उमायद आसिफ लास्ट मैच खेले नहीं थे, ये भी ध्यान रखना। दोस्तों कराची किंग्स के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो यहाँ पे मैंने लिखे हुए हैं। हर प्लेयर का यहाँ पे रिकॉर्ड आपको दिख रहा है, किसी भी प्लेयर का मिस नहीं है। साहिबजादा फरहान को मौका देना चाहिए, दोनों मैचेस में बल्लेबाजी नहीं चली, मुझे नहीं समझ आ रहा क्यों मौका नहीं दे रहे। तो साहिबजादा फरहान को मौका दे सकते हैं किसी एक बॉलर को बाहर बिठा के, क्योंकि इतने बॉलर करने क्या हैं। ग्रेगरी जैसा प्लेयर है जो इनको बॉलिंग दे सकता है। So I don't know why कि ये क्या कर रहे हैं, मुझे थोड़ा सा समझ के परे है। प्रैक्टिस मैच में ज़रूर इन सब ने अच्छा कर लिया था, लेकिन मेन मैचेस में अभी तक परफॉर्मेंस नहीं निकला। दोस्तों लाहौर कलंदर्स की बात कर लेते हैं। इनका जो स्क्वाड है बहुत तगड़ा है, ठीक है। लाहौर की टीम इस मैच में भी फेवरेट है जीतने को, हालांकि टॉस एक बड़ा फैक्टर बन रहा है इन मैचेस में, सो टॉस पे भी ध्यान रखना। बट लाहौर की टीम में देखोगे तो ओपनिंग पे ही आपको दिख जाएंगे फ़खर जमान जो कि बेहतरीन फॉर्म में है। सोहेल अख्तर लास्ट मैच नहीं खेले क्योंकि अब्दुल्ला शफीक के जो टी ट्वेंटी में आप देखोगे अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, ओडीडी में तो और ज़्यादा अच्छा रखते हैं, कंसिस्टेंट है, उनको ओपनिंग करवाई गई। Then Kamran गुलाम, यार हमने कल बात करी थी इनकी सैंतीस पैंतीस एक सौ दस नबाद छियालीस, क्या तगड़ा रिकॉर्ड रख रहे हैं रिसेंटली इनके जो रहा है। और आप देख लो कल भी तगड़ा खेले, हफीज़ के ऊपर प्रमोट हो गए थे। ये टीम मैनेजमेंट का कॉन्फिडेंस था लाहौर का। और लाहौर की टीम की खास बात पता है क्या है, इन्होंने पाकिस्तान में अकेडमी खोली हुई है, लाहौर कलंदर्स अकेडमी। इन्हीं का रिलेशन आप देखोगे मेलबर्न स्टार से भी है, और अभी I think इन्होंने एक इंग्लिश काउंटी से भी किसी से मीटिंग करी है, और I think not remembering which team, शायद यॉर्कशायर है, यॉर्कशायर से ही इन्होंने मीट करा है और उनसे भी इनका डिस्कस हुआ है। और हारिस रऊफ को इस साल यॉर्कशायर में भी आप खेलते देखोगे। उसी टीम के प्लेयर यहाँ पे सैयद फरुद्दीन, इवन अहमद दनियाल और हैरिस रऊफ को आप बीबीएल में देख चुके हो, मेलबर्न रिप्रेजेंट्स को, मेलबर्न स्टार्स को रिप्रेजेंट करते। सो टीम की एकेडमी बहुत अच्छी है, वहीं से कमरान गुलाम आए हैं, तगड़े प्लेयर हैं। इसके अलावा मोहम्मद इमरान और डीन फॉक्सक्रॉफ्ट है, कभी भी ये दो खिलाड़ी आपको खेलते दिख जाएं आंखें बंद करके ग्रैंड लीग में ले लेना, चलो आंखें खोल के ले लेना, कोई परवाह नहीं है मुझे, बट ले लेना, क्योंकि फॉक्सक्रॉफ्ट की बल्लेबाजी बहुत ही तगड़ी है। खेल नहीं पाए थे ये अभी न्यूजीलैंड में रिसेंटली, बट ऑल्दो ये ओटैगो में खेल चुके हैं, साउथ अफ्रीका अंडर नाइनटीन में खेल चुके हैं, बट इस साल क्यों नहीं खेल पाए थे, कुछ कोविड के चक्कर में ये फंस गए थे एक जगह पे, ठीक है। बाकी यहाँ पे इमरान अच्छे ऑलराउंडर हैं। बॉलिंग आप देख रहे हो तगड़ी बॉलिंग है, जिस टीम में राशिद खान, शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ हो, बारह ओवर तगड़े आपको मिल जाते हैं। आप देखो कल रऊफ की आखिरी ओवर में पिटाई हो गई, बट भाई पिच ही ऐसी है। शाहीन शाह अफरीदी को भी एक ओवर में रन पड़ गए थे, बट नाइनटीन्थ ओवर उन्होंने बहुत तगड़ा डाला था। सो यहाँ पे लाहौर कलंदर्स एक में से एक मैच मुझे लिखना चाहिए, यहाँ पे गलती से विन लिख दिया गया है तो लॉस लिखना चाहिए। बिल्कुल ये मैच हार गए थे दो सौ रन करने के बाद भी। रीज़न बना था कि सामने मोहम्मद रिजवान, शान मसूद दोनों अच्छा खेल गए थे मुल्तान से। दोस्तों इनके ओपनर फ़खर जमान ने कल बहुत बढ़िया खेला, आज एक कैप्टनसी के भी दावेदार हैं। सेवेंटी सिक्स इन्होंने कर दिए, शफीके ने चौबीस, कुमरान गुलाम ने फोर्टी थ्री किए, ठीक है।
हफीज़ ने किए 16, जबकि बेंडक ने 11 बॉल में 9 रन किए थे, थोड़ा स्ट्रगल किया। उसके बाद डेविड वीज ने और राशिद खान ने फिनिशिंग कर दिया। नॉर्मली समित ऊपर आ सकते हैं, सो कभी भी समित पटेल बहुत अंडररेटेड चल रहे हैं दोस्तों, इनको ध्यान में रखना, ऊपर भी आ सकते हैं। फिर शाहीन जमार और रौफ इनके लिए फास्ट बॉलिंग करेंगे। बॉलिंग तगड़ी है, हालांकि मुझे लगता है कि चार ओवर जो जमार ने किए उसकी जगह पर समित को ओवर और मिल सकता था, because समित ने बहुत अच्छा ओवर किया था और रिजवान की स्टंपिंग मिस हुई थी। एक्चुअली स्टंपिंग मिस नहीं हुई थी, हो गए थे आउट, बट बिल्कुल ही एकदम क्लोज था, जिस वजह से अंपायर को डिसीजन रिजवान के हक में सुनाना पड़ा। Because actually होता क्या है, अल्टीमेटली अगर 50-50 कॉल है तो वो हमेशा बल्लेबाज को फेवर मिलता है अगर रन आउट या स्टंप हो, और रन आउट और स्टंप में से ये स्टंप था, सो रिजवान को एज मिली, वरना हमेशा ऑन फील्ड कॉल देखते हैं। और यहाँ पे क्या हुआ था, रन आउट और स्टंप के केस में जो एज मिलता है बल्लेबाज को मिला, रिजवान बच गए, वरना Samit Patel man of the match भी बन सकते थे। मुझे लगता है समित पटेल ऐसे प्लेयर हैं, एक विकेट निकालते तो आगे भी और निकाल लेते। सो समित का ध्यान रखना इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। बाकी शाहीन तो चार ओवर किए, सत्रहवां उन्नीसवां ओवर किया, अठारहवां भी हारिस रऊफ ने किया। मैं दोनों को लेकर चलना ही पसंद करता हूँ, दोनों अच्छे डेथ बॉलर हैं। राशिद बीच में, तो ये टीम के जो बारह ओवर है ना, मैं ये बहुत तगड़े मानता हूँ बारह ओवर। बाकी के आठ ओवर में सामने कराची को अच्छा करना होगा। लाहौर कलंदर के भी हर प्लेयर का रिकॉर्ड मैंने यहाँ लिखा हुआ है। अब्दुल्ले शफीके का देखो कंसिस्टेंसी बढ़िया है, थर्टी एट की एवरेज है, सेंचुरी भी है, चार हाफ सेंचुरीज भी हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हैरी ब्रूक अभी अवेलेबल नहीं है। बाकी समित पटेल यार तगड़ा प्लेयर है यार, तीन सौ छियालीस मैच में पच्चीस की एवरेज से रन, टू एटी नाइन विकटें, काफ़ी माहिर खिलाड़ी है। तो इनकी टीम में गुलाम भी हैं, अट्ठाईस की एवरेज, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, एक सेंचुरी कर चुके हैं, कल भी आपने देखा मैंने बताया था गुलाम किसी के गुलाम नहीं है। फॉस्क्रॉफ्ट, इमरान दोनों का बता चुका हूँ, प्लेयर बहुत अच्छे हैं इस टीम में। Lahore could be good team इस टाइम पे, मुझे लगता है मुल्तान, लाहौर और इस्लामाबाद, ये तीन टीम्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। हालांकि इस्लामाबाद भी लास्ट सीजन खराब ही करके आ रही है, बट मुझे लग रहा है कि इस सीज़न अच्छा जा सकता है उनका। लाहौर कलंदर्स के लिए दोस्तों ओपनिंग पे फ़खर जमान आ रहे हैं और रन भी कर रहे हैं। लास्ट सीजन देख लो दो सौ सतासी किए थे, हफीज़ ने टू सेवेंटी वन, डंक ने वन सिक्सटी थ्री, सोहेल अख्तर अभी खेल नहीं रहे बट प्लेयर ठीक ठाक हैं, लास्ट सीजन उतना खास गया नहीं था। शाहीन अफरीदी सोलह विकटें, राशिद ग्यारह विकटें, रौफ दस विकटें, इनके बॉलर्स में ये थे। अहमद दनियाल लास्ट टाइम इमर्जिंग में थे, इस बार नहीं है तो वो अभी खेल नहीं पा रहे। दोस्तों अब मैचअप्स की बात करते हैं। मैचअप्स में बहुत इंटरेस्टिंग है बाबर आजम का मैचअप दो प्लेयर्स के साथ। इनको अगर अच्छा करना है तो हारिस रऊफ को आप देखोगे बाबर फिर भी खेल लेते हैं, लेकिन राशिद खान और शाहीन शाह अफरीदी को उनको मुश्किल आती है खेलने में। रौफ ने भी I think उनको एक बार ऑलमोस्ट आउट कर दिया था, तब ऐसा हुआ था कि अंपायर ने आउट ही नहीं दिया था, एल बी डब्ल्यू कॉल था वो। बट उसके अलावा भी आप देखोगे रौफ के अलावा यहाँ पे रशीद और शाहीन जो दो मैंने बॉलर बताए हैं, दोनों ने तंग किया बाबर को। तीन बार रशीद ने आउट किया है, एक बार वनडे में भी आउट किया, टोटल चार बार आउट किया रशीद ने। और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी इस बार रशीद खान ने आउट किया था बाबर को जब अफगानिस्तान पाकिस्तान का मैच था। शाहीन शाह अफरीदी छियालीस गेंद में एक बार विकेट ले चुके हैं इनकी, और ये विकेट पता है कब है, ये लास्ट सीजन की है, मैच नंबर ट्वेल्व था I think, पहला मैच जो इन दोनों टीम्स में खेला गया था कराची लाहौर। तब मेरे वर्ड्स क्लियर ये थे कि अभी तक एक बार भी शाहीन ने आउट नहीं किया, बट तगड़ा मैचअप है, ठीक है। और आज आप देख लो, एक विकेट मैं आपको आज बता रहा हूँ इनकी। डेविड वीज एक विकेट और समित पटेल के आगे ठीक खेले हैं। शार्जिल खान ने आकिफ जावेद को दो विकेट दिए, वही बात जो हम हर बार करते हैं, इनकी वीकनेस है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, और माफ़ करना लेग स्पिन लेग स्पिन के साथ साथ इनकी जो वीकनेस आ जाती है वो आती है लेफ्ट आर्म फास्ट। अब लेग स्पिन पे ये एक दो सिक्स भी लगा लेते हैं, उसके बाद ही विकेट दे जाते हैं। क्वालिटी बॉलर जैसे इमरान तहीर पहले ही मैच में उन्होंने आउट किया, दूसरे में देख लो लेफ्ट आर्मर सोहेल तनवीर ने, और ये हमने चीज़ सेम फर्स्ट मैच में डिस्कस करी थी। क्लार्क का देख लो, पॉट्स के आगे एक बार विकेट है, पॉट्स खेलते हैं दरहम में इंग्लैंड में, जो क्लार्क खेलते हैं नॉटिंघम शायर में, और जो क्लार्क के ही बेस्ट फ्रेंड लगभग, आप बेस्ट फ्रेंड तो नहीं, अच्छे प्लेयर आप कह सकते हो, दोस्त कह सकते हो, समित पटेल हैं उनके, तीस गेंद में तीस रन एक विकेट, दोनों नॉटिंघम शायर से खेलते हैं, ठीक है। इनका ना लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के आगे थोड़ा फॉल्स परसेंटेज ज़्यादा है और वही काम पटेल कर सकते हैं। तो everything is pointing out to Samit Patel to be a good grand league player today. Mohammad Nabi leg spin को मारते हैं लेकिन आउट भी उन्हीं पे होके जाते हैं, और आप देख लो रशीद को मारे भी हैं, तीन बार आउट भी हुए हैं रशीद पे, हैरिस पे दो बार, समित पटेल पे एक बार, शाहीन शाह अफरीदी पे एक बार आउट हुए हैं, जबकि ग्रेगरी दो बार रॉफ और अफरीदी पे, यानी इनके डेथ बॉलर्स पे सामने जब फिनिशिंग करने आएंगे ग्रेगरी तो तंग हो सकते हैं, और रशीद पे भी एक बार। इमाद वसीम जो स्पिन अच्छा खेल लेते हैं, थोड़ा सा फुल पेस के आगे कई बार स्ट्रगल कर देते हैं। रॉफ के आगे एक बार विकेट है, पटेल के आगे एक बार विकेट, लेकिन यहाँ पे आप इमाद का इमाद ही मैंने लिख दिया है यहाँ पे, this is Shaheen Shah Afridi. Shaheen Shah Afridi की लास्ट सीजन भी एक्चुअली पिटाई कर दी थी इमाद वसीम ने। अब ये पिटाई किसी आई की बात नहीं कर रहा, बल्ले से कह रहा हूँ, ठीक है। लास्ट टाइम I think नौ गेंद में उन्नीस रन मारे थे पिछले सीजन में, टोटली अठारह में बत्तीस है, ठीक है। लाहौर के बॉलर अब हमने देख लिए, अब हम देखेंगे लाहौर के बैट्समैन कराची के बॉलर के आगे। फ़खर जमान को देख लो, मोहम्मद नबी के आगे एक बार, ग्रेगरी के आगे एक बार, उमायद आसिफ के आगे दो बार विकेट है। उमायद आसिफ के आगे थोड़ा स्ट्रगल है फ़खर जमान का, जबकि आप देखोगे मोहम्मद हफीज़ इमाद वसीम के आगे एक बार ठीक खेले हैं, सौ का स्ट्राइक रेट, ग्रेगरी के आगे एक बार और उमायद आसिफ के आगे इनका भी एक बार। अभी दोस्तों यहाँ पे समित पटेल की बात करूँ अगर मैं, तो ग्रेगरी और इमाद के आगे खेले हैं थोड़ा सा, यहाँ पे एक्चुअली ना जीरो होना चाहिए, this is actually miss typing, I do remember this की जीरो विकेट था, तो ये चीज़ देख के चलना। बाकी डेविड वीज़ा देखोगे, इलियास और ग्रेगरी के आगे एक एक बार विकेट है। यहाँ पे बेंडंग देखोगे ना, मोहम्मद नबी के आगे दो बार विकेट है, उमायद आसिफ के आगे एक बार विकेट है। फॉल्स शॉट परसेंटेज इनका ऑफ स्पिन के आगे हाई रहता है बेंडंग का, ये भी चीज़ थोड़ी आपने नोट करके चलनी है। तो दोस्तों जब आप अपनी टीम सेलेक्ट करने आओगे विकेट कीपिंग में आपको यहाँ पे जो क्लार्क मिलेंगे, बेन डंक मिलेंगे, सॉल्ट अभी सॉल्ट ही कर रहे हैं वेस्ट इंडीज़ इंग्लैंड के मैच में, वहाँ पे खेल रहे हैं। रोहेल नज़ीर और जीशन अशरफ है, देखते हैं टीम मौका देती है कि नहीं, बट चांसेस कम ही हैं। सो यहाँ जो क्लार्क मुझे लगता है एक अच्छे प्लेयर बन जाएंगे आपके लिए, वन डाउन पे आ रहे हैं और इन्हीं को मैं भी प्रेफरेंस दूंगा। दोस्तों बल्लेबाजी सेक्शन में यहाँ पे फ़खर जमान, बाबर आजम, पाकिस्तान के दो माहिर खिलाड़ी हैं, दोनों को मैं लेके जाना चाहता हूँ और दोनों ही अच्छा भी कर रहे हैं। पर्टिकुलरली फ़खर जमान को देखोगे लास्ट मैच में अच्छा किया, बाबर आजम ने पूरे वर्ल्ड क्रिकेट में अच्छा किया, लेकिन इस पीएसएल में थोड़ा सा फीके रहे हैं, थर्टी किया ट्वेंटी किया, बट इनसे ज़्यादा उम्मीद है, ठीक है। शार्जिल खान है, मेरे को थोड़ा डर है यार ये लेफ्ट आर्मर्स का, मैंने आपको पहले ही बताया है। सामने है शाहीन अफरीदी, ये मुझे थोड़ा सा परेशान कर रहा है।
शार्जिल और शफी, शाहीन वाली चीज़। तो देखते हैं यहाँ पे पिक्स में हम शार्जिल खान को, कमरान गुलाम जो वन डाउन पे हैं, very exciting batsman, recent form है तगड़ा, ठीक है। और फिर अब्दुल्ले शफीके हैं जो ओपनिंग पे हैं और इनका भी रिसेंट फॉर्म अच्छा है। हमने इन्हीं दोनों प्लेयर्स को, जो दो प्लेयर्स मैं हर मैच में आपको बता रहा हूँ बड़े डिफरेंशियल, कल हमने इनकी बात करी थी शफीके और गुलाम की। सो इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। लेमन बॉय, ठीक है, वैसे तो लेमन बॉय है बट मैं इनको प्यार से लेमन बॉय बोलूँगा, नींबू वाला बंदा। चलो मजाक की बात हो गई, उतना कुछ खास नहीं किया लेकिन कल तगड़ा कैच जरूर पकड़ा था, एक वहाँ तारीफ बनती है। बाकी मोहम्मद ताहा खान है, हैरी ब्रूक, साहिबजादा फरहान को पता नहीं क्यों नहीं खिला रहे, ये इंग्लैंड में बैठे हैं, मतलब वेस्ट इंडीज़ में बैठे हैं अभी, इंग्लैंड की सीरीज़ चल रही है वहाँ। सोहेल अख्तर को भी नहीं खिलाया गया, मास खान को भी नहीं। सो यहाँ पे ऑप्शंस वही बन जाते हैं, शार्जिल, गुलाम, शफीक, इनमें से हम दो भी ले सकते हैं, एक भी ले सकते हैं, ठीक है। और राउंड राउंडर्स में दोस्तों फिर से बहुत अच्छी ऑप्शंस है, मोहम्मद नबी, इमाद वसीम, मोहम्मद हफीज़, डेविड वीस, समित पटेल, ग्रेगरी, ये सभी अच्छे ऑप्शंस है। लेकिन आपको ना क्रेडिट की प्रॉब्लम आएगी। मैं आपको पहले बॉलिंग सेक्शन पे लेके चलता हूँ। बॉलिंग में मुझे राशिद, अफरीदी और हारिस रऊफ तीनों चाहिए। ये तीनों को अगर मैं लेता हूँ तो मेरे पास क्रेडिट में कम क्रेडिट रह जाते हैं। सो अब आपको समझ आएगी आपको वो क्रेडिट की प्रॉब्लम इस मैच में आ सकती है, तो आपको कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। नबी मुझे चाहिए, नबी को मैं लेके चलूँगा because अच्छे ऑलराउंडर हैं, ऑफ स्पिन भी करते हैं, रन्स भी करते हैं। इमाद, हफीज़, डेविड वीस, समित पटेल, ये चार ऑप्शंस हैं और इवन ग्रेगरी। क्रेडिट देखते जाओ, अगर आप हफीज़ इमाद ले लेते हो आप पास क्रेडिट ही नहीं बचा। आगे आप आमिर यमीन तो ले लोगे लेकिन आप पास बल्लेबाजी में एट क्रेडिट में कोई खास ऑप्शन नहीं है, लेमन बी को मैं ले नहीं रहा, ठीक है। सो यहाँ पे दोस्तों मेरे को क्या करना पड़ा है, मेरे को पहले तो यहाँ इमाद वसीम को लिया मैंने, फिर मैंने डेविड वीज़ को लिया। इन दोनों को लेते ही क्या मैंने कवर किया अपनी टीम में, मैंने लाहौर का एक तो फिनिशर कवर कर लिया, प्लस इन्होंने तीन ओवर डाले थे, ठीक है। यहाँ इमाद वसीम को लेके मैंने चार ओवर कवर कर लिए, लेकिन मेरी टीम में हफीज़ जैसा बड़ा प्लेयर रह गया और यही रीज़न है इनका सिलेक्शन कम है। अब मेरे पास दोस्तों क्रेडिट है, मैं यहाँ पे इजीली जो चाहूँ ले सकता हूँ। मैंने यहाँ पे अब्दुल्ला शफीके को ओपनर को लिया है और साथ में मेरे को लास्ट ऑप्शन में आमिर यमीन या मोहम्मद इमरान जैसा कोई बॉलर लेना पड़ेगा। डिफरेंट जाना है लाहौर के, यहाँ पे अगर पहले बॉलिंग है तो इनको भी ले सकते हो। ज़मीर खान को विकेट नहीं मिला, हालांकि इन्होंने बॉलिंग पूरे चार ओवर किए थे। सो ये चीज़ देखते हैं क्या होता है। मैंने अभी ज़मीर खान को ही लिया है, डिफरेंट है बट मैंने इन्हीं को पिक किया है। ये बनती है दोस्तों मेरी टीम। अभी मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे चेंजेस हो सकते हैं। अगर तो आप पास क्रेडिट है तो वैसे ही आप हफीज़ को भी ले पाओगे, नहीं है तो हम यहाँ पे फाइनल टीम देखेंगे अपनी टेलीग्राम पे रात को, ठीक है। तो आप क्या करोगे, ज़रूर टेलीग्राम में जुड़ जाओगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन से या टॉप के कमेंट से। और लगातार अगर आपको मेरी ये मेहनत अच्छी लग रही है, क्योंकि मैं अब पूरे मैचेस कवर कर रहा हूँ, सो एक लाइक कर देना और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट में, यूट्यूब पे सब्सक्राइब करना मत भूलो, बेल आइकन दबाना मत भूलो। अगली वीडियो इंग्लैंड वेस्ट इंडीज़ में मिलते हैं।